हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Realme 9 Pro Plus 5G में Realme x7 Pro में और देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। Realme 9 Pro Plus में है 6.43 इंच की और Realme x7 Pro में है 6.55 इंच की। दोनों का है रेजुलेशन एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। दोनों में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। Realme 9 Pro Plus में आपको 19 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। Realme x7 Pro में ही 120 हर्ट्ज़ का। डिस्प्ले क्वालिटी में Realme x7 Pro best है। बात करते हैं प्रोसेसर की। Realme 9 Pro Plus का है MediaTek का डायमेंसिटी 920 का। CPU है 2.5 का हार्ट ऑक्टा कोर का, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट, जीपीयू है जी सिक्सटी एट का। Realme x7 Pro का ही MediaTek का डायमेंसिटी वन थाउजेंड प्लस का, CPU है टू पॉइंट छः गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर का, सेवन नैनोमीटर्स का फिनफेट। और अब बात करते हैं बैक कैमरा की, तो Realme 9 Pro Plus का है ट्रिपल, मेन कैमरा है पचास का। Realme x7 Pro का है क्वाड में, मेन कैमरा है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का। बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो Realme 9 Pro का है सोलह का, Realme x7 Pro का है थर्टी टू का। बात करते हैं बैटरी लाइफ की, दोनों में सेम है, साढ़े चार हज़ार एम एच की मिलती है। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। बात करते हैं चार्जर की, तो Realme 9 Pro का है साठ वाट का और Realme x7 Pro का है सिक्सटी फाइव वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। Realme 9 Pro Plus में रैम है छः जी बी और आठ जी बी की। Realme x7 Pro में है आठ जी बी की। दोनों की मेमोरी सेम है एक सौ अट्ठाईस जी बी की। दोनों में आपको फ्रंट में ग्लास मिलता है, बैक में प्लास्टिक है। बात करते हैं प्राइस की, Realme 9 Pro Plus का है चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, Realme x7 Pro का है उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है, अगर आपका बजट है कम, तो आप Realme 9 Pro Plus के साथ जा सकते हो। अगर आपको बेस्ट कैमरा लेना है, बेस्ट डिस्प्ले लेनी है, तो आप Realme x7 Pro के साथ भी जा सकते हो।